हेलो बच्चों, Placement Cell India में आपका स्वागत है। मैं प्रमोद कुमार पांडे आज आपको Tata motors की एथोराइज्ड कंपनी कारवा मोटर्स के बारे में जानकारी देने वाला हूँ। कारवा मोटर्स कॉमर्शियल व्हीकल बनाने की सबसे बड़ी कंपनी है। मैं बता दूँ आपको कि इंटायर यूपी, पूरे यूपी में सबसे बड़ा जो हमारा शोरूम है और हमारा जो सर्विस सेंटर या वर्कशॉप में बोल दूँ, वो हमारा कारवा मोटर है और यह अपने उन्नाव, कानपुर के उन्नाव एरिया में ओपन हो रही है। इस कंपनी में 500 गाड़ियों की पार्किंग है और 28 वेज की वर्कशॉप है ये। इस कंपनी में बस फैसिलिटी भी है, जो बच्चे कानपुर के हैं उनको बस द्वारा उन्नाव और उन्नाव से कानपुर इस प्रकार से बच्चों को भेजा जाएगा। साथ ही साथ मैं बता दूँ कि कंपनी रहने की भी व्यवस्था बच्चों को फ्री ऑफ कॉस्ट करेगी और लंच की भी व्यवस्था फ्री ऑफ कॉस्ट करेगी। तो जो बच्चे बाहर से आएँगे उनके लिए लंच की फैसिलिटी भी कंपनी द्वारा प्रोवाइड किया जाएगा, डिनर भी प्रोवाइड किया जाएगा। अभी हमारा ये कंपनी जो है नई खुली है तो बच्चों को अभी लंच मिल रहा है, डिनर भी धीरे धीरे मिलना चालू हो जाएगा। मैं बता दूँ इस कंपनी में लड़कियाँ भी प्रतिभाग कर सकती हैं और लड़के भी प्रतिभाग कर सकते हैं। रहने के लिए लड़कियों के लिए अलग गेस्ट हाउस की व्यवस्था रहेगी, लड़कों के लिए अलग गेस्ट हाउस की व्यवस्था रहेगी, लेकिन सभी बच्चों को गेस्ट हाउस नहीं मिलेगा। जो बच्चे बाहर से आएंगे सिर्फ उन्हीं बच्चों को रहने की फैसिलिटी प्रोवाइड की जाएगी। जो बच्चे अपने लोकल के ही हैं उनको ये सारी फैसिलिटीज़ नहीं प्रोवाइड प्रोवाइड की जाएगी। जो बस द्वारा आ जा सकते हैं आराम से, वो आराम से आ जाए, आएंगे जाएंगे। और जो बच्चे बाहर के हैं उनको फ्री में कंपनी ये सुविधाएं प्रोवाइड कर रही है। मैं बता दूं बहुत सारी फैसिलिटीज़ कंपनी बच्चों को प्रोवाइड करती है। मैं एक एक करके सारी जानकारी आपको देता रहूँगा। और जितनी भी अदर्स ट्रेनिंग कंपनी अपने साइड से कराएगी उसका भी खर्चा कंपनी ही वहन करेगी, आपको कुछ नहीं देना है। तो बहुत ही अच्छी फैसिलिटी दे रही है। साथ ही साथ मैं बता दूं 18 से 35 साल तक के बच्चे यहाँ पर प्रतिभाग कर सकते हैं। और मैं चल चलिए ले चलता हूँ आपको कि इनका जो देखिए यहाँ पे इन्होंने लिखा हुआ है कि जो इनका कारवा मोटर्स है, Tata Motors authorised T A S S Kanpur Unnao में इनका लोकेशन है। ये देखिए यहाँ पे खुला है। तो यहाँ पे अभी जो रिक्वायरमेंट है, पहला तो है फ्लोर एडवाइज़र के, जिन्होंने डिप्लोमा किया है ऑटोमोबाइल से या मैकेनिकल से, जिनके पास तीन से छः साल एक्सपीरियंस है, तो उनको कंपनी तेरह हज़ार से बीस हज़ार रुपये तक प्रोवाइड करेगी। देखिए यहाँ पे मैंने बताया कि जो बच्चे एक्सपीरियंसड हैं वो सारे बच्चे भी प्रतिभाग कर सकते हैं। जैसे किसी के पास अगर एक्सपीरियंस अच्छा खासा है तो उसको और अच्छा पैसा कंपनी प्रोवाइड करेगी। जो फ्रेशर हैं और उनको फ्रेशर के अकॉर्डिंग पैसा प्रोवाइड करेगी, या जिसके पास अच्छी नॉलेज है उसको नॉलेज के अकॉर्डिंग पैसा फ्लक्चुएट करता रहेगा।
सुपरवाइज़र में डिप्लोमा इन ऑटोमोबाइल या मैकेनिकल होना चाहिए, तीन से पाँच साल आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए तो दस हज़ार से सोलह हज़ार आपको सुपरवाइज़र में मिलेगा। Tool boy ITI and diploma in automobile and mechanical sectors में होना चाहिए। फ्रेशर भी बच्चे चलेंगे इसमें, जिनको तीन से पाँच साल एक्सपीरियंस है वो बच्चे भी चलेंगे, तो लगभग आपको सात हज़ार से पंद्रह हज़ार शुरुआत में मिलेगा। ये शुरुआत की सैलरी मैं बता रहा हूँ आपको। टेक्नीशियन आईटीआई मैकेनिकल वाले ट्रेड जैसे टेक्नीशियन में बता दूँ, टर्नर है, फिटर है, इलेक्ट्रीशियन है, वेल्डर है, जितने भी आ, आपके पास ये सारी ट्रेड्स हैं, मैकेनिकल से रिलेटेड आरएसी है और टूल एंड डाई मेकर है, डीजल मैकेनिक, मोटर मैकेनिक, जितने भी मैकेनिकल ट्रेड से आईटीआई हैं, ट्रैक्टर मैकेनिक, डीजल मैकेनिक, सारे बच्चे यहाँ प्रतिभाग कर सकते हैं, फ्रेशर वाले बच्चे भी और तीन से पाँच साल एक्सपीरियंस वाले भी। लगभग आपको सात हज़ार से पंद्रह हज़ार रुपये कानपुर जैसी लोकेशन मिलने वाला है। इलेक्ट्रीशियन वाले बच्चे भी आ सकते हैं जिन्होंने आईटीआई किया या diploma in automobile and electrical branch से किया है, वो बच्चे भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। जो फ्रेशर होंगे तो भी चलेगा, नॉन फ्रेशर हैं तो भी चलेगा। तीन से पाँच साल एक्सपीरियंस है उनको और अच्छी सैलरी मिलेगी, कंपनी जो लिखी उससे ज़्यादा सैलरी दे सकती है आपको। डेंटर, अगर कहीं गाड़ियों में डेंट लग जाता है तो उसके लिए डेंटर आते हैं ट्रक एंड बसेज में। पाँच से दस साल एक्सपीरियंस अगर आपको है तो नौ हज़ार से अठारह हज़ार रुपये तक आपको मिल सकता है। पेंटर वाले बच्चे भी ट्रक और बसेज में जो पेंटर वाले बच्चे हैं वो भी प्रतिभाग कर सकते हैं। छः से पाँच से दस साल जिसको एक्सपीरियंस है पेंटर का, वो बच्चों को नौ हज़ार से अठारह हज़ार रुपये तक कंपनी प्रोवाइड कर सकती है। तो जैसा जैसा आपका एक्सपीरियंस होगा वैसा आपको कंपनी प्रोवाइड करती रहेगी। मैं बता दूं, कंपनी जो है पंद्रह पंद्रह अप्रैल 2024 को राजकीय आईटीआई पांडुनगर कानपुर में सुबह दस बजे आ रही है। फिर से ध्यान दीजिएगा, ग्रेजुएट वाले बच्चे, डिप्लोमा वाले बच्चे, आईटीआई वाले बच्चे यहाँ प्रतिभाग कर सकते हैं। कंपनी आपको परमानेंट जॉब दे रही है, ध्यान दीजिएगा, कंपनी आपको परमानेंट जॉब देगी, वो भी आपको Tata motors की जो एथोराइज्ड कंपनी है कारवा मोटर, वहाँ पे आपको जॉब मिलने वाला है। काफ़ी बड़ी कंपनी है ये और पूरे इंटायर यूपी में इससे बड़ा वर्कशॉप कहीं भी नहीं है। तो ऐसी लोकेशन पे आपको काम करने का मौका मिलने वाला है। और साथ ही साथ मैं बता दूं, कंपनी अभी इनका जो नया प्लांट है, नया वर्कशॉप है, वो उन्नाव एरिया में खुला है। तो उन्नाव में आपको जॉब करना होगा और उन्नाव से कानपुर के लिए बस फैसिलिटी भी कंपनी आपको प्रोवाइड करेगी, तो बहुत अच्छा मौका है। तो जो बच्चे इस कंपनी में प्रतिभाग करना चाहते हैं या चाहती हैं, क्योंकि गर्ल्स के लिए भी है, उनको 15 अप्रैल 2024 को राजकीय आईटीआई पांडुनगर कानपुर में आना होगा। मैं बता दूं, जो बच्चे बाहर से आएंगे उनके लिए कंपनी रहने की प्रबंध भी कर रही है, रहने की व्यवस्था फ्री में कर रही है। जो लोकल के बच्चे हैं उनके लिए बस फैसिलिटी है और साथ ही साथ लंच सबके लिए है और आगे चल के कंपनी डिनर भी बच्चों को प्रोवाइड करेगी। तो इस प्रकार से बहुत सारी कंपनी आती हैं हमारे पास, जिसमें बच्चों के लिए जो कैंडिडेट्स होते हैं उनकी फैसिलिटीज़ बहुत कम रहती हैं, लेकिन ये कंपनी जितने भी वर्कर्स होते हैं उनके लिए काफ़ी अच्छा विशेष ध्यान देती है और वर्कर्स के लिए भी काम करती है और अपना भी काम कराती है। तो मतलब दोनों ही काम आपका होता रहेगा। तो ऐसा मौका बार बार नहीं आएगा। तो 15 जुलाई 2024 को सभी बच्चे जो भी मेरी आवाज़ सुन पा रहे हैं, राजकीय आईटीआई पांडुनगर कानपुर में उपस्थित हों। ये जॉब है, अप्रेंटिसशिप नहीं है। और साथ ही साथ सुबह 10 बजे सबको उपस्थित होना है। बहुत सारे बच्चे हमारे पास कैंपस के लिए आते हैं और कहो चार बजे कंपनी जा रही हो तो वो आ रहे हो, ऐसा नहीं है। आपको सबको समय से आना है। और अगर आप कहीं जॉब कर रहे हैं और आपके आसपास कोई भाई बहन जॉब नहीं कर पा रहे हैं, उन तक यह वीडियो ज़रूर पहुंचाइए, क्योंकि आपका एक छोटा सा प्रयास किसी की ज़िंदगी बना सकता है। ऐसी कंपनी जो बच्चों को Permanent जॉब दे रही है, ऐसी कंपनियां बहुत कम आती हैं। एस जी कंपनी उसी कंपनियों में से एक है। तो मैं इसी प्रकार आपके लिए आगे भी वीडियो लेके आता रहूँगा। अभी तक के लिए जय हिंद, जय भारत।